Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Apka Person ना आपके लिए ये सोच रहा है। आज का वीडियो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है जहाँ पे मुझसे ये पूछा गया है कि जब हम अपने प्रोसेस को डन करते हैं उस वक्त ना हमारा स्पेसिफिक पर्सन हमारे लिए क्या सोचते रहता है। तो सबसे पहले आप एक बात समझ लीजिए कि जब आप अपने प्रोसेस को फॉलो करते हो, सारी टेक्निक करते हो ना, उस वक्त आपके मन में सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्ग बिलीफ रहता है, उसी बिलीफ के आसपास जो आपके थॉट्स तैयार होते हैं ना, वही सेम चीज़ आपका स्पेसिफिक पर्सन अपने मन में ना फील करते रहता है। अगर आप ये फील कर रहे हो अपने मन के अंदर कि आप और आपका स्पेसिफिक पर्सन एक दूसरे के साथ हैं, आप खुश हो, आपकी लाइफ में सब कुछ परफेक्ट चल रहा है, तो बहुत सारे ऐसे थॉट्स आपके स्पेसिफिक पर्सन के माइंड में आते रहेंगे, वैसी बहुत सारी मेमोरीज आते रहेंगी जहाँ पे उसे ये फील होगा कि आप और वो पर्सन ना एक दूसरे के साथ खुश हैं। जैसा हम फील करते रहते हैं वही सेम चीज़ ना यूनिवर्स में जाती है और यही सेम चीज़ ना उन लोगों तक भी जाती है जिन्हें हम अपनी लाइफ में पाना चाहते हैं। अगर आप ये चाह रहे हो कि आपकी लाइफ में सब कुछ अमेजिंग चलते रहे, आप बहुत ज़्यादा खुश रहो, तो आपको ऐसे थॉट्स चुनने हैं जहाँ पे आप ये फील कर सको कि आपकी लाइफ ना ऑलरेडी बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। जैसा आप फील कर रहे हो वही सेम चीज़ आपका स्पेसिफिक पर्सन भी फील कर रहा है। अगर आप ये फील कर रहे हो कि मेरा स्पेसिफिक पर्सन मुझसे बात नहीं कर रहा है, मेरा स्पेसिफिक पर्सन मुझसे नाराज़ है, ये इंसान मेरी लाइफ में आना नहीं चाहता, तो क्या होगा? रियलिटी आपको वही मौके देगी जहाँ पे आप ऐसी ही कई सारी चीज़ों को अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस कर सको। आप जैसा फील कर रहे हो वही सेम चीज़ आपकी लाइफ में आएगी और एक बार नहीं आएगी, ऐसे कई सारे अलग-अलग इवेंट्स आएंगे। अगर आप ये फील करो कि आपकी लाइफ में सब कुछ परफेक्ट है, हो सकता है अभी परफेक्ट नहीं है, हो सकता है सिचुएशन ऐसी नहीं है, पर अगर आपने स्ट्रॉन्ग बिलीफ को पकड़ के रखा है ना, तो ये सेम सिचुएशन कब दूसरे ही पल बदल जाएगी आप जान भी नहीं सकते। हम जैसा सोचते हैं ना कि ऐसी चीज़ें क्यों हो रही हैं, ये रियलिटी में चेंज क्यों नहीं दिख रहा, हम जिन बातों पे बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं ना, हमें वो पता भी नहीं होता है कि कब ये सारी चीज़ें एक सेकंड के अंदर चेंज हो सकती है, कैसे सिचुएशन पूरी तरह बदल सकती है बस कुछ ही सेकंड में। अगर आपको अपने मन के अंदर ये बिलीव है ना कि आपकी लाइफ में ऑलरेडी सब परफेक्ट चल रहा है, आप और आपका स्पेसिफिक पर्सन साथ हैं, तो आपका स्पेसिफिक पर्सन भी यही फील कर रहा है। जैसा हम सोच रहे हैं वही स्पेसिफिक पर्सन भी सोच रहा है, क्योंकि हमारी ही वाइब्रेशन ना यूनिवर्स में जाती है और उस इंसान को ना ये फील कराती है। आपको ये बात सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा स्पेसिफिक पर्सन इस वक्त क्या सोच रहा है। आपको ये बात सोच के अपनी प्रोसेस को फॉलो करना है कि जो मेरे मन में चल रहा है वही मेरे स्पेसिफिक पर्सन के माइंड में भी चल रहा है। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.